वीडियो है ठीक है लेकिन वीडियो को जो पहला रहा है मां तो गला गला कीज क्यों से ला रहे है दुनिया में पहले कोरोना चल रहा है पहले दुनिया चले जा रही है अभी अभी इसे सांथ का हुआ आप क्यों लड़की को डिपरेशन में डाल रहे है जैसे कि अब भी आपने निशा की लीक हुई एक छोटी सी कॉल रिकोर्डिंग सुनी और आपको इस वीडियो में आगे निशा की पूरी फूल कॉल रिकोर्डिंग भी सुनाने वाला हूँ और दोस्तों सबसे पहले तो आपको दिल से धन्यवाद बोलता हूँ आपने मुझे इतना सपोर्ट किया कि दिल खुस हो गया भाई दिल से धन्यवाद आप सभी को और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि ये निशा का पहला केश होगा जिसके सबूत पे सबूत लीक होते जा रहे हैं सबसे पहले तो उनका वीडियो वाइरल हुआ जिसके बाद वीडियो में लड़के की पेचान हुई जब लड़के की पेचान हुई तो पता चला कि वो तो निशा का बोईफ्रेंड है जिसका नाम रमजान है और दोस्तो इसके बाद में निसा का statement लिख हुआ जिसमें निसा ने खुद सापसा बताए कि वीडियो उनी का है और वीडियो में उनी के द्वारा बनाया गया था लेकिन ये गलती से Snapchat की स्टोरी पर share हो गया था और फिर भही से वीडियो social media पर viral हो गया और फिर इतना कुछ सामना आने के बाद निसा ने खुद एक वीडियो में बता दिया कि वीडियो मेरा ही है अगर आपने निसा का वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगी आप जाकर देख सकते हैं और दोस्तो आप निसा की call recording भी leak हो गई है इस call recording को play करने से पहले भाई आपको एक comment बता देता हूँ उस भाई ने मेरे एक वीडियो के नीचे comment किया था कि निसा गोर्गें सायद मियाख हलिफा का record तोड़ देगी जी हाँ मैं उसी मियाख हलिफा की बात कर रहा हूँ जिससे आप समझ रहे हैं चलिए वो तो आगे देखते हैं कि निशा क्या करती है लेकिन आप आपको निशा के call recording सुना देता हूँ जैसे कि आपने सुना कि निशा ने खुद बता दिया कि वीडियो उनिकी गलती से सेर हो गया था मेरा सवाल सिर्फ उन लोगों से है जो निशा के followers हैं कते ही निशा के भक्ते बने जा रहे हैं अब आप अपनी निशा देवी के बारे में आप क्या कहना चाहोगे हाला कि मैं निशा को बदनाम नहीं करना चाहता हूँ लेकिन आप तक उनके सच्छा एलाना ये मेरा काम है दोस्तो आप मुझे comment section में जरूर बताना कि निशा के बारे में और निशा के viral हुई वीडियो के बारे में आप क्या बोलना चाहोगे